नमस्कार, श्रीमती मोहरी देवी तापड़िया कन्या महाविद्यालय जसवंतगढ़ के इस यूट्यूब चैनल पर मैं प्रवक्ता हनुमान शर्मा आप सभी विद्यार्थियों का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। प्यारे विद्यार्थियों, बीए तृतीय वर्ष की कक्षा में हिंदी साहित्य विषय के अंतर्गत आधुनिक काव्य जो आपका प्रथम प्रश्न पत्र है, उसमें कवि रामधारी सिंह दिनकर जी की रचना कुरुक्षेत्र प्रबंध काव्य के षष्ठ सर्ग से महत्वपूर्ण पदों की व्याख्या प्यारे विद्यार्थियों हम कर रहे हैं। तो प्यारे विद्यार्थियों, आज हम देखते हैं बहुत ही महत्वपूर्ण, ये परीक्षा की दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण है ये व्याख्या। तो इस व्याख्या को आप ठीक प्रकार से पढ़े, अत्यंत महत्वपूर्ण है ये व्याख्या। तो इस व्याख्या को हम पढ़ते हैं। कुरुक्षेत्र प्रबंध काव्य के षष्ठ सर्ग से हैं प्यारे विद्यार्थियों कि हाय रे मानव नियति के दास, हाय रे मानव नियति के दास, हाय रे मनुपुत्र अपना आप ही उपहास। प्रकृति की प्रच्छन्नता को जीत, प्रकृति की प्रच्छन्नता को जीत, सिंधु से आकाश तक सबको किए भयभीत। सृष्टि को निज बुद्धि से करता हुआ परिमय, चीरता परमाणु की सत्ता असीम अजय। बुद्धि के पवमान में उड़ता हुआ ऐसा जा रहा तू किस दिशा की ओर को निरुपाय। लक्ष्य क्या, लक्ष्य क्या, उद्देश्य क्या, क्या अर्थ, ये नहीं यदि ज्ञात तो विज्ञान का श्रम व्यर्थ। यदि ये अगर नहीं, ये नहीं यदि ज्ञात तो विज्ञान का श्रम व्यर्थ। प्यारे विद्यार्थियों, इस पद में बहुत ही महत्वपूर्ण बात कही है और रामधारी सिंह दिनकर जी ने, तो इस पद को हम देखते हैं। देखिए, तो कुछ एक महत्वपूर्ण शब्दार्थों को देख लेते हैं। नियति माने भाग्य या फिर भवित्य, भवितव्यता, ठीक है। हाय रे मनु पुत्र मने मनु के पुत्र अर्थात मानव, मनुष्य, मनुज, ठीक है। मानव कह दो, मनुज कह दो, मनुष्य कह दो, मनुज, मानव, मनुष्य, जो कि मनु के पुत्र है। उपहास माने हंसी, हंसी कर रहे हो। और प्रच्छन्नता का मतलब होता है रहस्यता, रहस्य या फिर गोपनीयता, गोपनीयता, रहस्यता को जीत। सिंधु मन सागर है ये, सागर से आकाश तक सबको किए भयभीत मने डरा रहे हो, भयभीत कर रहे हो। सृष्टि को माने पूरे संसार को, विश्व को, पूरी सृष्टि को निज मन अपनी ही बुद्धि से करता हुआ परिमेय, बुद्धि से करता हुआ परिमेय अर्थात प्यारे विद्यार्थियों माप माप रहे हो, मापन कर रहे हो, माप, मापन, चीरता परमाणु की सत्ता असीम सीमाहीन, जिसकी कोई सीमा नहीं है। अजय जो हमेशा जीतता है, अजय। बुद्धि के पवमान, पवमान माने हवा, वायु, तो बुद्धि रूपी, बुद्धि रूपी वायु के पंख लगाकर उड़ता हुआ असहाय, बिना सहारे के, बिना सहारे के जा रहा तू किस, तू शब्द यहाँ मानव के लिए आया है, किस दिशा की ओर निरुपाय, बिना उपाय के, बिना उपाय के। लक्ष्य क्या, उद्देश्य क्या, क्या अर्थ यदि नहीं है ज्ञान तो श्रम व्यर्थ। देखिए प्यारे विद्यार्थियों, इस पद में रामधारी सिंह दिनकर जी इस पद में बहुत ही महत्वपूर्ण बात कह रहे हैं कि हाय रे मानो। इसमें देखिए प्रस्तुत प्रसंग में आपको लिखना है, प्रस्तुत पद्यांश कवि रामधारी सिंह दिनकर जी की रचना कुरुक्षेत्र प्रबंध काव्य के षष्ठ सर्ग से षष्ठ सर्ग से उद्धृत है। और इसमें आज के जो विज्ञानवादी या बुद्धिवादी मानव के आचरण पर व्यंग्य किया है कि आज का जो बुद्धिवादी और विज्ञानवादी जो मानव है वो अपने आचरण से स्वयं अपना ही उपहास कर रहा है, जो कि सर्वथा अनुचित है, क्योंकि उसके किए गए कार्य, उसके कर्म इस प्रकार से भौतिकवाद के कारण स्वयं ही हंसी के पात्र बनता जा रहा है। तो देखिए प्यारे विद्यार्थियों, इस पद में दिनकर जी क्या कह रहे हैं कि हाय रे मानव, अरे हाय रे मने अरे, अरे मानव तुम नियति के दास हो, भाग्य या भवितव्यता के तुम दास हो, सेवक हो। हाय रे मनुपुत्र, हे मनु, मनु के पुत्र, मनु की संतान, तुम स्वयं ही अपने आचरण से, अपने कार्यों से अपना आप ही उपहास कर रहे हो। अर्थात तुम ऐसे आचरण कर रहे हो कि जिससे तुम ऐसा लगता है जैसे स्वयं ही अपने आचरण से स्वयं का ही उपहास कर रहे हो, हंसी कर रहे हो। तो इस प्रकार की बातें यहाँ पर आज के विज्ञानवादी या फिर बुद्धिवादी मनु को, मनुष्य को लक्ष्य करके यहाँ पर कवि कह रहे हैं। तो यहाँ पर कवि यहाँ पर दुख भी प्रकट कर रहा है, चिंता प्रकट कर रहा है कि हाय मानव, दुख की बात है कि एक और तुम अपनी इन कार्यों से अपना ही उपहास कर रहे हो, तो मनु की संतान होकर के भी तुम स्वयं ही उपहास के पात्र बन रहे हो। तो इस प्रकार के आचरण पर उन्होंने व्यंग्य किया कवि ने। और प्रकृति की प्रच्छन्नता को जीत, हालांकि तुम जो नए नए वैज्ञानिक आविष्कार करके तुमने प्रकृति की प्रच्छन्नता यानी गोपनीयता या रहस्यों को जीत लिया है। आज का मानव, आज का जो विज्ञानवादी मानव है, वो प्यारे विद्यार्थियों इस प्रकार से उत्तरोत्तर तीव्र गति से विकसित बुद्धि से उपयोग करते हुए नए नए आविष्कार कर रहा है, अनुसंधान कर रहा है। तो उन आविष्कारों से, उन अनुसंधानों से उसने सारे प्रकृति के रहस्यों को जीत लिया, अर्थात सारे प्रकृति के रहस्यों को वो जान गया है। आज प्रकृति के कोई भी रहस्य है वो मानव से परे नहीं है, तो वह प्रकृति के सारे रहस्यों को जान चुका है आज का विज्ञानवादी मानव। यहाँ पर रामधारी सिंह दिनकर जी ये बात कहना चाहते हैं कि आज के इस विज्ञानवादी सोच वाले मानव ने सारे सिंधु से आकाश तक सबको किए भयभीत। अपने इन आविष्कारों के द्वारा सागर से लेकर आकाश तक सबको भयभीत कर रखा है, अर्थात पूरे संसार में पूरे विश्व को, अर्थात मानव और सभी प्राणियों को भयभीत कर रहा है। तो आज का जो मानव है वो सभी को अपने आविष्कारों से, अनुसंधानों से भयभीत करने वाला बन गया है। सृष्टि को निज बुद्धि से करता हुआ परिमेय, इस पूरे संसार को वह अपनी बुद्धि से माप चुका है। आज का जो मानव है, आज का जो विज्ञानवादी सोच वाला मानव है, नए नए आविष्कारों से, तरह तरह के अनुसंधान शोधों से वह प्यारे विद्यार्थियों सारी सृष्टि के जो सारे संसार को अपनी बुद्धि से माप चुका है, अर्थात पूरे संसार के रहस्यों को वो जान चुका है। सारे संसार के जो क्षेत्र है उस क्षेत्रों को वो जान चुका, अपनी बुद्धि से उसका मापन वो कर चुका है। तो इस प्रकार से यहाँ विराट सोच वाला मानव बन गया आज का। वो अपनी बुद्धि से पूरी संसार के संसार को मापन कर चुका है। ठीक है प्यारे विद्यार्थियों, यहाँ तक समझ में आ गया कि हे मानव, तुम अपनी बुद्धि से सभी सृष्टि को नाप रहे हो। और चीरता परमाणु की सत्ता असीम अजय, कि आज के इस विज्ञान वैज्ञानिक बुद्धि वाला, आज का जो वैज्ञानिक मानव है, वह अपने परमाणु शक्ति से, परमाणु की शक्ति से, ताकत से सारे संसार की सत्ता को, जो असीम है, सीमाहीन सत्ता को वह अजय कर चुका है। ठीक है, सब कुछ जीत चुका है। तो इस प्रकार से यहाँ पर परमाणु की शक्ति के असीम अजय सत्ता से वह संसार के परिवेश को चीर रहा है, डरा रहा है। ठीक है, तो उसके पास परमाणु पावर है, बोले तो एटम पावर उसके पास है। तो उसके कारण से वह क्या करता है प्यारे विद्यार्थियों, वह परमाणु की सत्ता से पूरे संसार को, संसार के परिवेश को, जो सीमाहीन परिवेश है उसको वो चीर रहा है। बुद्धि के पवमान में उड़ता हुआ ऐसा है। लेकिन आज का जो मानव है, कवि यहाँ पर आक्षेप कर रहे हैं प्यारे विद्यार्थियों कि बुद्धि के पवमान में, अर्थात बुद्धि रूपी वायु के पंख लगा करके वह पता नहीं बिना सहारे से कहाँ तक उड़ता जा रहा है, उसका लक्ष्य क्या है वो उसको पता नहीं है। तो आज का मानव भले ही बुद्धिमान है, बहुत तर्क बुद्धि वाला बन गया है, विज्ञानवादी सोच वाला बन गया है। लेकिन रामधारी सिंह दिनकर जी यहाँ पर आक्षेप कर रहे हैं आज उस वैज्ञानिक मानव पर कि भले ही वह मानव, आज का जो मानव है, विज्ञानवादी सोच वाला जो मानव है, बुद्धि रूपी वायु के पंख लगा करके ऐसा है बिना किसी सहारे के उड़ता जा रहा है, उसको लक्ष्य नहीं पता कहाँ उड़ रहा हूँ, जा रहा तो किस दिशा की ओर निरुपाय। कभी यहाँ पर कह रहे हैं कि अरे मानव, हे विज्ञानवादी बुद्धिवादी मानव, तू पता नहीं किस दिशा की ओर भटक रहा है, जा रहा है, ना तेरा ऐसा कोई उपाय है, तेरे पास कोई ना उपाय भी नहीं है, तो किस दिशा की ओर जा रहा है, तुम्हारा लक्ष्य क्या है, उद्देश्य क्या है, क्या है अर्थ तुम्हारी इस बुद्धि का, तुम्हारे इस अनुसंधान आविष्कारों की का लक्ष्य क्या है, तुम्हारा इसका क्या अर्थ है, क्या तात्पर्य, क्या अभिप्राय है। तो इस प्रकार से यहाँ पर कवि करारा व्यंग्य कर रहे हैं आज के विज्ञानवादी सोच वाले मानव पर। तो प्यारे विद्यार्थियों, क्या कह रहे हैं रामधारी सिंह दिनकर जी कि पता नहीं आज का मानव किस दिशा की ओर भटक रहा है, न उसके पास कोई उपाय है, न कोई लक्ष्य है, लक्ष्यहीन हो रहा है, उद्देश्यहीन हो रहा है, उसका उद्देश्य उस मानव को पता नहीं है कि मैं इस इन आविष्कारों का जो अनुसंधान कर रहा हूँ तो वह किस दिशा में जाएगा, उसका क्या उद्देश्य है, ये उसको पता नहीं है, क्या अर्थ है, उसका कोई अर्थ नहीं है। अगर इन प्रश्नों को रामधारी सिंह दिनकर जी कहते हैं कि अगर आज के विज्ञानवादी सोच के मानव के पास इन प्रश्नों के उत्तर नहीं है कि उन इन आविष्कारों का क्या लक्ष्य है, उसका लक्ष्य क्या है, उसके उद्देश्य क्या है, उसका अर्थ क्या है, अगर इन प्रश्नों का उत्तर वह नहीं जानता, ये नहीं यदि ज्ञात, अगर ये नहीं है पता उसको, तो तो विज्ञान का श्रम व्यर्थ, फिर तो उसके वैज्ञानिक जो आविष्कार हैं उनका, उनके ऊपर श्रम करना, उनके ऊपर मेहनत करना, वो सब व्यर्थ मानते हैं। तो हे मानव, अगर तुम्हें किसी प्रकार के लक्ष्य का पता नहीं है, तुम्हें किसी प्रकार के उद्देश्य का पता नहीं है, तुम्हारा क्या अर्थ, इन अनुसंधानों आविष्कारों का क्या अर्थ होगा, यदि इनका तुम्हें ज्ञात नहीं है, इनका इन प्रश्नों का उत्तर अगर ज्ञात नहीं है, तो फिर तुम्हारे इस वैज्ञानिक आविष्कारों या अनुसंधानों का जो किया गया श्रम है वो व्यर्थ है, फालतू है, वो कोई काम का नहीं है। तो इस प्रकार से यहाँ पर कवि इस मानव की ओर, आज के जो मानव है उसके ऊपर करारा व्यंग्य कर रहे हैं। इसीलिए अगर तुम्हारे पास कोई लक्ष्य ही नहीं है, कोई उद्देश्य ही नहीं है, अगर इन प्रश्नों के उत्तर आपको नहीं मालूम, तो फिर वैज्ञानिक जो सोच है उसका क्या तात्पर्य है। तो इस प्रकार से इन प्रश्नों का उत्तर अगर तुम्हें पता नहीं है, अगर नहीं जानते कि तुम्हारा क्या लक्ष्य है या उद्देश्य से तुम अपरिचित हो, तो फिर वैज्ञानिक आविष्कारों पर किया गया श्रम व्यर्थ है। इसीलिए ऐसे निरर्थक बुद्धिवाद और मानवता का कल्याण नहीं हो सकता, असंभव है। ऐसे जो निरुद्देश्य पूर्वक किए गए आविष्कारों का कोई मानव कल्याण, मानवता का कल्याण उसमें नहीं हो सकता। तो प्यारे विद्यार्थियों, यहाँ पर कवि के मानवतावादी सोच यहाँ पर व्यक्त हुई है। और मानव आज का जो मानव जो बुद्धिवाद बुद्धिवाद बुद्धिमान हो गया है, वैज्ञानिक सोच वाला हो गया है, वह इतने आविष्कार कर चुका है, फिर भी वह इन आविष्कारों का कोई लक्ष्य नहीं होने के कारण वो त्रस्त है। तो इस प्रकार से यहाँ पर ये विशेष वाले पॉइंट में आप लिख सकते हो। और बुद्धिवाद से ग्रस्त बता करके आज के मानव को उसके जो सारे वैज्ञानिक कार्य हैं वो निरर्थक बताए गए हैं। साथ ही साथ यहाँ पर विज्ञानवाद का जो खोखलापन है उस पर व्यंग्य किया गया है। अनुप्रास, रूपक, परिकर और काव्यलिंग अलंकार का प्रयोग किया गया है। देखिए प्यारे विद्यार्थियों, अनुप्रास, परिकर, रूपक और कारण सहित बात बताई है तो काव्यलिंग अलंकार है। ठीक है, भाषा तत्सम तद्भव शब्दावली से युक्त है और इसमें मुक्त छंद है और खड़ी बोली हिंदी का प्रयोग इसमें किया गया है और वैज्ञानिक सोच पर तर्क किया गया है, वैज्ञानिक सोच पर यहाँ पर व्यंग्य किया गया है। तो प्यारे विद्यार्थियों, आशा करता हूँ यह पद समझ में आ गया होगा और बहुत ही महत्वपूर्ण पद है। परीक्षा में इस पाठ से यही सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण पद है, तो आपको इस प्रकार से ठीक प्रकार से देख लेना। रामधारी सिंह दिनकर ने आज की जो वैज्ञानिक सोच वाला जो मनुष्य है, बुद्धिवाद जो वैज्ञानिक खोखलापन है, उस पर इस पर व्यंग्य किया गया है इस पद में, तो इसको ठीक प्रकार से तैयार करेंगे। आशा आपको ठीक से समझ में आ गया होगा। तो प्यारे विद्यार्थियों, आज के लिए बस इतना ही। अगले वीडियो में पुनः उपस्थित होंगे रामधारी सिंह दिनकर जी की ये जो लंबी कविता है कुरुक्षेत्र प्रबंध काव्य का षष्ठ सर्ग, इससे जो महत्वपूर्ण पद है उनकी व्याख्या को लेकर के। तब तक के लिए इस पद को आप ठीक प्रकार से पढ़े, समझे, अर्थ ग्रहण करें और notes भी बनाकर याद भी करें। चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय भारत, जय हिंदी। धन्यवाद विद्यार्थियों।